नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे और आपके इस YouTube channel smart tech में। दोस्तों, हर बार की तरह इस बार भी आज हम आप सभी के लिए एक बेहतरीन वीडियो लेकर आए हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं mp online के बारे में। जितने भी लोग नई mp online की दुकान शॉप खोलना चाहते हैं, नया रजिस्ट्रेशन लेना चाहते हैं, उनके लिए आज का ये वीडियो होने वाला है। तो वीडियो के साथ अंत तक बने रहिएगा, साथ ही साथ चैनल पर नए हो तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं mp online होता क्या है। इसका डोमेन नेम आप देख सकते हो, यहाँ पर M P online dot G O V dot in रखा गया है। इसे आप जैसे ही ओपन करते हो तो यहाँ पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर मैं क्लियर तौर पर बता दूं, मध्य प्रदेश का एक ऐसा पोर्टल जहाँ पर आप इसका कियोस्क रजिस्ट्रेशन लेने के बाद, इसका आईडी पासवर्ड लेने के बाद इसका एक बिजनेस स्टार्ट कर सकते हो। mp online में आपको CSC की तरह ही कई ऐसी सर्विसेज देखने को मिलती हैं जिनके माध्यम से आप अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हो, अपने खुद की दुकान डाल सकते हो। CSC mp online में फर्क सिर्फ इतना है कि mp online Madhya Pradesh सरकार का पोर्टल है, लेकिन जो CSC वो सेंट्रल लेवल पर काम करता है। तो यहाँ पर CSC को ऑल इंडिया में किसी भी राज्य से ऑपरेट किया जा सकता है, लेकिन mp online सिर्फ और सिर्फ मध्य प्रदेश के निवासियों के लिए है। मध्य प्रदेश की ही लोग यहाँ पर इसका पोर्टल लेकर इसका अच्छा खासा इस्तेमाल कर सकते हैं और अर्निंग कर सकते हैं, ठीक है ना। यहाँ पर अब मैं आपको बता दूं कि जितने भी लोग नई शॉप वगैरह खोली है वो चाहते हैं कि यहाँ पर नया रजिस्ट्रेशन करके नया कियोस्क लें, mp online का नया पोर्टल लें, लेकिन अभी वर्तमान समय में mp online की सेवाएं बंद चल रही हैं। मतलब कि नए रजिस्ट्रेशन के लिए आप जैसे ही इस mp online की होम पेज पर आओगे और यहाँ पर कियोस्क ऑब्लिक नागरिक हेतु, यहाँ पर कियोस्क हेतु आवेदन के बटन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर कुछ इस तरीके से पॉपअप विंडो आएगा जिसमें लिखा रहेगा, आपको अवगत कराया जाता है कि mp online द्वारा नवीन कियोस्क आवेदन प्रक्रिया, नवीन कियोस्क पंजीयन शुल्क का भुगतान प्रक्रिया आगामी आदेश तक रोक दिया गया है। मतलब कि अभी इसको एक साल हो चुका है, इसका नया रजिस्ट्रेशन किसी को भी नहीं मिल रहा है। तो यहाँ पर आपको कम से कम चुनाव ख़त्म होने तक वेट करना होगा। यहाँ पर जब तक चुनाव ख़त्म नहीं हो जाते तब तक यहाँ पर इसका नया रजिस्ट्रेशन किसी को भी नहीं दिया जाएगा। दोस्तों, इसी तरीके की रोक नवीन के उस पोर्टल रजिस्ट्रेशन के लिए आज से लगभग सात आठ साल पहले भी लगाई गई थी। वहां पर भी लगभग तीन से चार सालों तक यहां पर किसी भी तरह के रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया को रोक दिया गया था। तो यहां पर सीधी सी बात है कि अब जब तक चुनाव नहीं हो जाते हैं तब तक आपको एक कियोस्क किसी भी हालत में नहीं मिल सकता है। दोस्तों, आपको मार्केट में ऐसे कई लोग मिलेंगे जो कि आपसे बोलेंगे कि आप इतना पैसा दीजिए, ये करिए, वो करिए, आपको नया रजिस्ट्रेशन मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों, यकीन मानिए, आप किसी भी थर्ड पार्टी एजेंट के चक्कर में ना पड़े। यहाँ पर खुद mponline के डिस्ट्रिक्ट मैनेजर भी अगर चाहें तो आपके लिए नया कियोस्क रजिस्ट्रेशन पोर्टल स्टार्ट नहीं कर सकेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर इसीलिए मैं आपसे कहना चाहूँगा कि अगर आपसे खुद mponline के डिस्ट्रिक्ट मैनेजर भी कहते हैं कि हम आपको नया पोर्टल दिला देंगे, तो आप किसी भी धोखाधड़ी के चक्कर में ना पड़े। यहाँ पर आपको स्वयं ही रजिस्ट्रेशन करना होता है, तब जाकर आपको तुरंत यहाँ पर आईडी पासवर्ड दे दिया जाता है। यहाँ पर मैं आपको बता दूं, किसी भी तरह का आपको एग्जाम नहीं देना होता है। यहाँ पर सिर्फ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पर सिर्फ इतना होता है कि आप 10वीं 12वीं पास हो और यहाँ पर आपके पास एक डिजिटल सिग्नेचर हो, ठीक है ना, बस इतना ही होना चाहिए आपके पास। आप यहाँ पर mponline का रजिस्ट्रेशन पोर्टल ले सकते हो। दोस्तों यहाँ पर मैं सबसे बड़ी चीज़ आपको बता दूं कि आप हमारे चैनल के साथ बने रहिएगा। जैसे ही यहाँ पर नवीन के उसके आवेदन स्टार्ट कर दिए जाते हैं तो हमारे चैनल के माध्यम से आपको बता दिया जाएगा किस तरीके से आपको नवीन कियोस्क के लिए आवेदन करना है और क्या कैसे क्या प्रक्रिया होती है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कमेंट करना ना भूलें, साथ ही साथ दिए गए इंस्टाग्राम आईडी पर ही फॉलो करें। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।